Hello friends, Dhanashri cakes Hindi में आपका स्वागत है। आ, हम यहाँ बेसिक थिंग्स देखने वाले हैं जो कि केक में सब यूज़ करने वाले हैं। आ, तो यहाँ मैं Sugar syrup कैसे बनाना ये सिखाने वाली हूँ। तो इसलिए मैंने एक बाउल शुगर और दो बाउल पानी लिया है। आ, तो आप भी आ, कोई कप या बाउल भी यूज़ करते कर सकते हैं, लेकिन हमें वन पार्ट शुगर और टू पार्ट पानी लेना है और ये बॉईल करना है जब तक तब जब तक शुगर मेल्ट हो ना जाए तब तक मेल्ट कर बॉईल करना है। और जब शुगर मेल्ट हो जाएगी तो गैस ऑफ करना है और बाद में ठंडा होने के बाद केक में यूज करना है। तो बाद में हम सेकेंड थिंग देखेंगे, वो है व्हिप cream. तो व्हिप cream कैसा खोलना है ये पहले देखेंगे। तो यहाँ मैं सन व्हिप की you, whip cream use करती हूँ, वो रिच कंपनी की है, बहुत अच्छा रिजल्ट है। तो ये फ्रीज़र में स्टोर करने का है। जब मार्केट में खर, मार्केट में से खरीद खरीदेंगे तो वो जब लाएंगे तो फ्रीज़र में स्टोर करना, और कैसे खोलेंगे वो भी देखो। ऐसा खोलना है, वो जो एजेस है वो ऐसा निकालेंगे और वो cream हम बीट करने वाले हैं अभी। तो बीट करने के लिए ये बीटर मशीन चाहिए, ये कंपलसरी है, तुम हाथ से बीट नहीं कर सकते। तो यहाँ एक आ, मैंने cream खोल के रखी थी, वो मेल्ट हो गई है। यहाँ हमें मेल्ट cream चाहिए लेकिन चिल्ड चाहिए, आ, तो वो नॉर्मल टेम्परेचर की जो cream लेंगे तो वो बीट नहीं होगी। यहाँ ये बहुत ज़रूरी है, ये केयर लेना है। तो देख सकते हैं हम cream बीट कर रहे हैं वो मशीन से, मशीन ही चाहिए, हाथ से ये cream बीट नहीं होती, तो इसलिए मशीन ही चाहिए। मशीन बीटर मशीन अढ़ाई सौ या तीन सौ वैट वैट का ही लीजिए, अच्छा मशीन लीजिए। तो यहाँ हमारी जो cream है वो बीट हो गई है, देख सकते हैं। ये बीट कैसी होगी, ये कैसा देखना है तो वो भी बताने जा रही हूँ, देख सकते हैं। वो जो टीप आए हैं हम हमारे cream के, देख सकते हैं ये टीप आए हैं, तो वो टिप जो स्ट्रेट है तो हमारी cream बीट हो गई है प्रॉपर। तो जब ये टिप आएंगे नहीं तो हमारी cream हो नहीं गई, ऐसा समझ लेना। तो एक स्पैचुला ले लिया है और वो, वो भी उस पर भी एक cream ली है थोड़ी सी और देख सकते हैं। ऐसा टिप आया है, शार्प टिप आया है, यानी कि अप, अपनी cream जो है वो बीट हो गई है प्रॉपर। नहीं तो बाउल भी उल्टा कर सकते हैं और थोड़ा सा हिलाएँगे तो cream नहीं गिरेगी, तो अपना cream हो गई है, देख सकते हैं कितना शार्प टिप आया है, देख सकते हैं यहाँ। तो बाद में थर्ड थिंग यानी Ganache Ganache भी हम बनाएँगे तो Ganache प्रॉपर कैसा बनाना है ये भी सिखाएँगे। तो यहाँ मैंने मेजरमेंट स्केल लिया है, तुम्हारे पास नहीं होगा तो आ, कप भी ले लेंगे तो भी चलेगा या बाउल भी चलेगा। यहाँ मैंने ये मोरडे का डार्क कंपाउंड लिया है, चॉप करके रफली चॉप किया है और ये एक बाउल लिया है खाली, उसमें मैंने ये 50 ग्राम लिया है, देख सकते हैं ये 50 ग्राम रफली चॉप किया हुआ chocolate लिया है, डार्क कंपाउंड है। तो 50 ग्राम chocolate लेने के बाद ये मैंने मेल्ट किया, मेल्ट एक डबल बॉयलर मेथड से ये मेल्ट किया है, सेमी मेल्ट यानी पूरा मेल्ट नहीं किया। तो ये सेमी मेल्ट करना है, Ganache करने जब करना है Ganache तो ये प्रोसेस फॉर बहुत इम्पोर्टेंट है। तो यहाँ मैंने जो chocolate है वो मेल्ट किया है, सेमी मेल्ट किया है, पूरा मेल्ट नहीं किया। उसमें मैं 50 ग्राम व्हिप cream डाल रही हूँ, ये लिक्विड व्हिप cream है। यहाँ तुम आप यहाँ अमूल की फ्रेश cream भी यूज करते कर सकते हैं। तो फ्रेश फ्रेश cream या लिक्विड व्हिप cream डालने के बाद देख सकते हैं कंसिस्टेंसी वो बहुत अच्छा मिक्स हो गया है और अच्छा दिख भी रहा है। तो यहाँ हमारा जो Ganache है वो हंड्रेड ग्राम यानी सौ ग्राम हो गया है। और बाद में यहाँ मैं gel डाल डाल रही हूँ, जो न्यूट्रल gel होता है, इससे हमारा जो Ganache है उसको ऐसा अच्छी शाइनिंग आ जाएगी। तो भी मैंने 50 ग्राम लिया है। तीनों का रेशो सेम ही है, Ganache, gel और जो cream ले रही है वो और डार्क कंपाउंड, तीनों one S to one ratio लेना है सबका। तीनों का भी तीन तीनों भी चीज़ वन एस टू वन लेने का है। Ganache भी रेडी हो गया है। बाद में फोर्थ थिंग यानी gel, gel कैसा यूज़ करना है। न्यूट्रल gel मार्केट में आसानी से मिलता है, ये न्यूट्रल gel है या पाइपिंग gel भी बोलते हैं। तो देख सकते हैं ये न्यूट्रल gel, ये न्यूट्रल gel ऐसा गाढ़ा होता है, तो पहले इससे थोड़ा सा फेट फेट लेना है और बाद में थोड़ा सा पानी ऐड करना है वो कंसिस्टेंसी एडजस्ट करने के लिए। तो देख सकते हैं ऐसा फेट थोड़ा सा मिक्स करना है पानी और gel, तो ये फ्लोई कंसिस्टेंसी हो गई है, देख सकते हैं आप। बहुत अच्छा ये कंसिस्टेंसी ऐसी चाहिए, स्प्रेड होने के लिए ऐसी फ्लोई कंसिस्टेंसी चाहिए आपको केक पे। तो यहाँ मैं वो जो कलर है वो डाल रही हूँ, तुम कौन सा भी कलर यूज करते कर सकते हैं। मैंने यहाँ नेवी ब्लू कलर लिया है, बहुत अच्छा कलर दिख देखता दिखता है, देख सकते हैं आप। तो अपना gel है ये रेडी रेडी हो गया।